Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन। तो ध्यान दीजिएगा, a shopkeeper allows twenty percent off on the marked price of goods and still gets a profit of twenty five percent. What is the actual cost to him of an article marked rupees five hundred? तो बोला एक shopkeeper है और वो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, मतलब ऑफ दे दिया, ठीक है, मार्क्ड प्राइस पर, और फिर भी still gets a profit of, फिर भी उसे Profit हो रहा है कितने का, ट्वेंटी फाइव परसेंट का, ठीक है। तो बोला है कि what is the actual cost to him, तो shopkeeper के लिए जो एक्चुअल कॉस्ट होगा वो कितना होगा, मतलब कि सीपी पूछ रहा है shopkeeper का कितना है, कितने में वो खरीदा था वो प्रोडक्ट जिसको वो बेच रहा है, ठीक है। उस आर्टिकल का सीपी पूछा है और वो उस आर्टिकल का जो मार्क्ड प्राइस है वो दे दिया है फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो यदि मार्क्ड प्राइस दिया है फाइव हंड्रेड तो बताइए कि एक्चुअल कॉस्ट क्या होगी, मतलब कि सीपी पूछा है उस आर्टिकल का shopkeeper के लिए। तो करना क्या है इस क्वेश्चन में भी आपको क्या करना पड़ेगा, एक डायग्राम बनाना पड़ेगा और वो है सीपी, यहाँ पर सीपी का, एमपी और एसपी का। देखिए यहाँ पर ये तीनों जो हैं एक दूसरे से रिलेटेड हैं। एमपी और एसपी जो है एक दूसरे से इस तरीके से रिलेटेड हैं कि इन दोनों के बीच में केवल डिस्काउंट परसेंट आता है। मतलब कि यदि आपको डिस्काउंट परसेंट निकालना हो, ठीक है, तो आप आराम से एमपी, एसपी और डिस्काउंट परसेंट इन तीनों का रिलेशन एक होता है उससे निकाल सकते हैं। लेकिन जब Profit परसेंट और और Loss परसेंट की बात आती है तो केवल सीपी और एसपी में ही बात होती है उसकी, ठीक है। मतलब सीपी और एसपी में हम Profit परसेंट की बात करेंगे और Loss परसेंट की। लेकिन इस केस में जब जहां पर एमपी इन्वॉल्व रहता है, मतलब कि मार्क्ड प्राइस दिया रहता है प्रोडक्ट का, वहां पे हमेशा Profit ही होता है, ठीक है। तो Profit परसेंट यहाँ पर दिया हुआ है कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो याद रखिए Profit परसेंट दिया है, इसका मतलब कि सीपी और एसपी में ही आप Profit परसेंट का यूज करेंगे, ना कि एमपी में। एमपी का कहीं भी यहाँ पर यूज नहीं होगा Profit परसेंट के लिए, लेकिन एमपी का यूज होगा डिस्काउंट परसेंट कैलकुलेट करने के लिए, मतलब डिस्काउंट परसेंट यहाँ पे यूज होगा, ठीक है। कितना डिस्काउंट दे रहा है, ट्वेंटी परसेंट ऑफ, मतलब यहाँ पर जो है ये ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट हो रहा है, ठीक है। तो अब करना क्या है, पहले पहले आप यहाँ पर दे दिया है एमपी, एमपी मिल गया आपको कितना, फाइव हंड्रेड रुपीज़, ये आपका है फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो पहले आप एमपी का और डिस्काउंट परसेंट का यूज करके पहले फाइंड कर लीजिए एसपी, उसके बाद हम सीपी फाइंड करेंगे। तो सॉल्यूशन गिवन that क्या दिया हुआ है, डिस्काउंट परसेंट ये दे दिया है आपका ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। उसके बाद एमपी लिख देंगे यहाँ पर, मार्क्ड प्राइस क्या दिया हुआ है, तो एमपी ऑफ द आर्टिकल आपका है फाइव हंड्रेड रुपीज़, यहाँ लिख लेंगे फाइव हंड्रेड रुपीज़। अब यहाँ पर हमें एमपी मिल गया, डिस्काउंट परसेंट मिल गया, तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं SP, selling price. Selling price equal to क्या होता है, हमारे पास फॉर्मूला आप जानते हैं MP in bracket hundred minus discount percent, ये हमारा फॉर्मूला होता है अपान हंड्रेड, ठीक है। ये फॉर्मूले का डेरिवेशन यदि आपको देखना है तो आप इस प्लेलिस्ट का पहला वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने ड्राइव किया इसको और समझाया भी हूँ कि कैसे आता है। तो खैर यहाँ पर हम कैलकुलेट करते हैं, तो एमपी की वैल्यू है यहाँ पे 500, तो यहाँ यूज कर लेंगे 500 in bracket hundred minus twenty upon hundred. तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो मिलेगा आपको 500 मल्टीप्लाइड बाई 100 माइनस ट्वेंटी कितना हो जाएगा 80, 80 अपान 100। तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, आपको मिल जाएगा फाइव एट जा फोर्टी, तो मिल जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज़। मतलब कि सेलिंग प्राइस इतनी आ गई, मतलब ये आ चुका है four hundred rupees selling price, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस फोर हंड्रेड आ गया और Profit परसेंट पता ही है ट्वेंटी फाइव परसेंट, मीन्स आप लिख सकते हैं सो, नहीं यहाँ पर पहले लिख लीजिए S P, so S P equal to आ गया फोर हंड्रेड रुपीज़ एंड यहाँ पर ये भी लिख लीजिए Profit परसेंट कितना है, Profit परसेंट है आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो it implies आप जो है यहाँ पर निकाल सकते हैं सी पी। जब आपको एस पी पता हो और Profit परसेंट पता हो तो एक फॉर्मूला होता है सी पी निकालने का, और वो होता है क्या, S P multiplied by hundred upon hundred plus profit percent, okay. तो ये फॉर्मूला होता है, इसका यूज कर लेंगे। तो एस पी कितना है आपका फोर हंड्रेड, यहाँ हो जाएगा four hundred multiplied by hundred upon hundred plus profit percent, तो हंड्रेड प्लस पच्चीस ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ हो जाएगा क्या फोर हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड अपान यहाँ हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव से यहाँ पे कैंसिल कर लेंगे, ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड होता है, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव वन जा फाइव, यहाँ कटेगा तो फाइव एट जा फोर्टी हो जाएगा, मीन्स एट्टी बचा और फोर बचा तो फोर एट जा थर्टी टू होता है, थ्री टू जीरो हो जाएगा। मीन्स आपका जो आंसर हो जाएगा वो आ जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। तो ये आपका होगा क्या, कॉस्ट प्राइस, और यही आपका एक्चुअल प्राइस है जो जिस पे shopkeeper खरीदेगा। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence Actual price means CP of the article of the article is equal to 320 rupees and this is your answer. तो यदि आप नए सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और यदि आप नहीं हैं, यदि सब्सक्राइब किए हुए हैं तो लाइक कर दीजिए, शेयर करिए, आप दोस्तों को बताइए और कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ लिखिए। Thank you so much, आपका सपोर्ट के लिए बहुत मैं कृतज्ञ हूँ। <laughs> खैर, thank you so much, bye.